अभी मैं मार्किट से सबजी वगएरा लेकर आज का हूँ और पहले गेट खोल लेता हूँ सो कैसे हैं आप लोग आई होब कि आप सब अच्छे होंगे सो यार गाइस मैं यहाँ पर अपने सिलीपर वगएरा उतार देता हूँ और जो यह सबजी वगएरा मेरे हाथ में हैं इसको मैं रख जिता हूँ किचिन से बेंगन और टमटर वगएरा ले आया हूँ मैं मार्किट से तो मुझे बनाना है टिनर में सो अभी थोड़ा मैं मून फ्रेस वगएरा कर लेता हूँ अभी मैं आ चुका हूँ छट पे और मैं दिखाने वाला हूँ आपको दो छोड़े छोड़े बच्चे जो कि केरम बोर्ट खेल रही है सो जैसा कि गाईस आप यहाँ पर देख रही है यह बहुत ही इंजॉइफुल अच्छे तरीके से बहुत ही सांती पूर्वक यहाँ पर यह केरम बोर्ट खेल रहे है और मैंने दोनों की सीट देगी तो इन्होंने इटो से अपनी चेर वगएरा बना रही है और बहुत ही मस्ती से यह केरम बोर्ट खेल रहे हैं तो इसके बारे में आप कमेंट करके बदा सकते हैं और अभी मैं चलता हूँ अपने लूम की और एक बार टाइम देख लेते हैं पांच बचुवे mein श्टार्ट करने वाला हम अपनी फिसिक्स करने वाला हूं यूनिट एंड डाइमेंशन तो उसकी मैं पहले थियोरी पढ़ूँगा इसमें MTG में जितनी थियोरी होती है वो सारी थियोरी पढ़ दूँगा यह MTG का बुक है बहुतिक बिग्यान और यह आगर आपको यह फारीद नहों तो इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा त चलिए मैं अपना स्टेडी स्टार्ट करता हूं अब इस चेप्टर वेगर निकाल लेता हूं ना मुझे आज फस्टेश्टर की तो मैंने क्यूस्ट प्रेक्टिस वेगर कर लेती सेकंड चेप्टर की करनी है मुझे आज यूनिट डाइमेंशन लास्ट ब्लोग का एक कमें कि हलो ब्रोदर मैं पर यकीन हिंदी मेडियम से निट दो हजारते इसकी प्रिपेशन कर रहा हूं बट मेरा बैकलॉग जादा हो गया है अब कैसे मैनेज करूं प्लेज गिब मी आज सम आइडियास तो देखिए बैकलॉग के लिए आप अलग टैम टेबल बना ले या फिर से आप टेड़ी करते हो तो उसके लिए तिंडी बनाने के तीन लैक्ट्य ा two ओ फिसी रे जिस्टीट के लेने है आप NCRT पढ़ते हो लेक्चर पढ़ते हो लेक्चर अटेंड करते हो तो उसके बाद MTG की जो ठीरी होती हो उसको भी एक बार पढ़ लेना चाहिए वाल टाइम और उसके बाद जो इसमें क्युस्टन प्रैक्टिस वगरा होते हैं तो उसमें क्युस्टन लगाने चाहिए इसमें क्युस्टन जो होते हैं वो टॉपिक वाइज होते हैं एक टॉपिक दे देंगे आपको और उसी के 20-30 जितने भी क्युस्टन विए उससे रिलेटेड इसमें क्युस्टन दे रहे होंगे तो इस टाइप से कुछ रिव्यू है इसका बुक का और यहां पर कुछ दे रखा है कुछ डाइरेक्ट वगरह लिखे हुएं यहां पर तो इस टाइप से कुछ रिव्यू है इस बुक का और अभी दिखाने वाला हुमा आगए सो यहां पर दे रहे हैं बहुत सारे क्युस्टन जैसे टोपिक वाइज आपको दिख रहा है इसमें जैसे एक टोपिक है मातरों को की अंतराश्टिय पत देते हैं तो इसी से रिलेटिड ही जहां तक यह टोपिक होगा पहले आपको NCRD में पढ़ना है लेक्चर वगरह में लेना है उसके बाद इसमें उसी टोपिक के क्युस्टन लगाने वाइस तो बहुत ही अच्छी बुक है क्याक्टिस के लिए इस देखो बहुत सारे क्युस्टन है इसमें लगबग आई तिक आइंड रेट क्यूशन है जैसे द्रव्यमान का मापन दे रखा है तो और यहां पचास हजार फोलोवर्स कम्प्लीट हो चुके हैं थैंक यू थैंक यू सो मच एब्रीवन एंड लव यू आल सो अभी जिसने मुझे इंस्टाइग्राम पर फोलो नहीं किया है वो मुझे इंस्टाइग्राम पर जाके फोलो कर ले और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँ अपनी इंस्टाइग्राम आइडी का तो गाइस फाइनली मेरी डिंग अल्मॉस्ट कम्प्लीट हो चुकी है और तो प्रेक्पिस करने के लिए इस तरह का एक ओमर सिट ले लेना और तीस रुपए का मिल जाएगा उनली और इस टाइप से देखा मैंने काफी प्रेक्पिस क या हुआ है पाई लोगी वेगरे करता और केमिस्टी वेगरे का तो इस ही मैं अपना प्रेक्पिस करता हूं जैसे मुझे पचास कुस्टन लगाने तो मैं एक से लेकर 50 तक कर लेता हूं फिर उसमें क्या होता है पहले मैं कुछिन लगा लेता हूं पहले का ए है बी है या फिर जो गलत होता इस तितर गलत करती हाँ ओस week मैं काौंट करता हूँ मेरे 50 में से कितने सही गई 20 गई 30 गई करते हुए फिर जो गलत गलत हो नहीं है जो फिर prede बाकी सतरी तो सही अंकि तरही हो दो कईने थे उस स्थीक और ड़कर तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ पिछले ब्लोग में जो मैं कमेंट ठीक से पढ़ने ही पाया था वो मेरे समझ नहीं आया था तो उन्होंने फिर से कमेंट किया है भाईया मैं बोल रही थी कि मैं अभी 11th क्लास में हूँ एंड मेरा अकास इंस्टिजूज का सबकिस्टन ले रखा है जो कि इंग्लिस मीडियम में है और मैंने अपनी जो 10th की पढ़ाई की है वो हिंदी मीडियम से कम्पलीट की है और अभी भी हिंदी मीडियम से हूँ बस मेरा क्यूशन ये था कि अपनी स्टडि कैसे करू हिंदी या इंग्लिस एक्जाम कौन से सब्जेक्ट में देना है मैं दो क्यूंकि कोचिंग इंग्लिस मीडियम में है और स्कूल हिंदी मीडियम में प्लीज बताइए ना भीया मुझे तो समझ नहीं आ रहा है तो देखो सबसे पहले आपको अपने अंदर देखना है कि मैं समझ कि कैरे कि यूसन हैं वो मैं इंग्लिस में शेयर समयश पाती हो तो बहुत अच्छा है आप इंग्लिस में कर लो अगर वह चीज नहीं समाझ आ रही है इंदी में भी कर सकते हो so finally guys अगर आपको ये vlog अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करने और चैनल को सबस्क्राइब